दोस्तों, शरीर में दर्द होना आम बात है। एक समय के बाद वह ठीक भी हो जाता है, लेकिन जब यह दर्द ज्यादा बढ़ने लगे तो बहुत परेशानी होने लगती है। फिर डेली रूटीन के छोटे-छोटे काम को करने में भी परेशानी होने लगती है। और इस दर्द में जो सबसे ज्यादा इफेक्ट करता है वो है घुटनों में होने वाला दर्द। आज के समय में ज्यादातर लोग घुटनों के दर्द से परेशान हैं। घुटनों के दर्द के अलावा घुटनों में सूजन, अकड़न की समस्या होती है। अगर इसके कारणों के बारे में बात करें तो शरीर में कैल्शियम की कमी, किसी भी तरह की चोट, चोट लगने पर लिगामेंट टूट जाने से भी घुटनों व जोड़ों में दर्द होता है। लिगामेंट एक प्रकार के लचीले टिश्यूज होते हैं जो जोड़ों को आपस में जोड़कर रखते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि घुटनों के बीच में जो कुशन होता है वो लिगामेंट्स और कार्टिलेज से जकड़े होते हैं। इस कार्टिलेज के बीच में फ्लूइड भरा होता है जिसे लुब्रिकेंट कहते हैं। जब ये फ्लूइड खत्म होने लगता है तो कार्टिलेज भी घिसने लगते हैं, जिस कारण से घुटनों में बहुत ज्यादा दर्द होता है। वैसे आमतौर पर यह 50 साल या फिर 50 साल से ज्यादा के व्यक्तियों में ये दिक्कतें देखी जाती है। इसके अलावा मोटापे की वजह से भी घुटनों में दर्द होने लगता है, क्योंकि शरीर का सारा भार घुटनों पर पड़ता है। इसके अलावा एक ही जगह पर लंबे समय तक खड़े होकर काम करना, ऐसे और भी बहुत से रीजन होते हैं जो घुटनों के दर्द का वजह बनते हैं। बुजुर्गों में अगर यह प्रॉब्लम रहती है तो कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि बढ़ती उम्र के साथ नेचुरली शरीर व हड्डियां कमजोर होने लगती हैं। लेकिन अगर आपकी उम्र 40 के अंदर है तो ऐसे में यह बहुत चिंता का विषय है। आपको जानना बहुत ही जरूरी है कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा है। कहीं आपके शरीर में कैल्शियम की कमी तो नहीं हो रही है या फिर विटामिन डी की कमी तो नहीं हो रही है। कैल्शियम की कमी से हड्डियां कमजोर हो जाती हैं, जिससे जोड़ों का दर्द होता है। इसके अलावा शरीर में वात तो नहीं बढ़ गई है। शरीर के अंदर की वात यानी कि हवा जोड़ों के फ्लूइड को सुखा देती है। इस वजह से जोड़ आपस में टकराते हैं, जिससे दर्द महसूस होता है। इसके लिए आप बिना देर किए डॉक्टर से चेकअप जरूर करवा लें। इस वीडियो में आज आपको कुछ ऐसी चीजों के बारे में बताने वाला हूं जिसे अगर फॉलो करेंगे ना तो आप घर पर ही घुटनों के दर्द से आराम पा सकते हो। दोस्तों, आप एक बात समझिए, शरीर में जितने भी प्रॉब्लम्स होते हैं ये सारे प्रॉब्लम वात, पित्त और कफ के बैलेंस बिगड़ने से होते हैं। और ये जो घुटनों में दर्द, jodon me dard, गठिया, गाउट, यूरिक एसिड, कमर दर्द, ये सारे वात बिगड़ने से होते हैं। तो आपको इन तीनों को बैलेंस में रखना होगा। घुटनों से अगर कटकट की आवाज आती है, चिकनाहट खत्म हो गई है, ग्रीस खत्म हो गई हो, तो ग्रीस बढ़ाने के लिए अखरोट जो है ना काफी फायदेमंद होता है। इसके डेली सेवन से घुटनों का ग्रीस बढ़ेगा, क्योंकि अखरोट में protein, fat, carbohydrate, vitamin E, vitamin B six, calcium और मिनरल भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। इसके अलावा अखरोट में एंटीऑक्सीडेंट के साथ साथ ओमेगा थ्री फैटी एसिड पाया जाता है। यह एक प्रकार का फैट है जो घुटनों के दर्द या फिर सूजन को कम करने में हेल्प करता है। इसके अलावा मेथी दाना आप खा सकते हैं। मेथी के दानों में एंटी इंफ्लेमेटरी गुण होते हैं। मेथी तमाम एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होते हैं। एंटी इंफ्लेमेटरी और एनाल्जेसिक गुणों की वजह से मेथी जोड़ों के दर्द और सूजन को दूर करता है। इसके लिए क्या कीजिए, आप रात को आधा चम्मच मेथी के दाने को एक कप पानी में भिगोकर रख दीजिए और सुबह मेथी सहित पानी को हल्का गर्म कर लीजिए और मेथी दाने को छान कर चबा चबा कर खा लीजिए और ऊपर से मेथी वाले पानी को भी सिप सिप करके पी लीजिए।
जिनके शरीर का नेचर पित्त है, पेट में गर्मी बनती हो, वे लोग मेथी का इस्तेमाल ना करें। बाकी कफ और वात प्रकृति वाले जरूर मेथी का इस्तेमाल करें। इस गर्मी के मौसम में आप आधा चम्मच इस तरह भिगोकर मेथी का इस्तेमाल कर सकते हैं, इससे आपको कोई नुकसान नहीं होगा, बल्कि जो बिगड़ा हुआ वात है ना, उसे संतुलित करने में आपकी हेल्प करेगा। jodon me dard, घुटनों में दर्द, सूजन, गठिया, अर्थराइटिस में फायदा करेगा। एक गिलास गुनगुना पानी लीजिए, उसमें दो चुटकी के बराबर हल्दी पाउडर और दो चुटकी के बराबर सौंठ पाउडर ऐड कीजिए और एक चम्मच शहद ऐड कर लीजिए। इन चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेना है और आपको इसे सुबह सुबह खाली पेट पी लेना है। ऐसा करने से आपका घुटनों का दर्द तेजी से कम होगा। यूरिक एसिड जिनका बढ़ा हुआ है, गठिए की प्रॉब्लम है, jodon me dard या फिर सूजन है, उनके लिए बहुत फायदेमंद है। अभी जैसे कि गर्मी का मौसम चल रहा है और हल्दी और सौंठ दोनों ही गर्म तासीर की चीजें होती हैं, इसलिए इस गर्मी के मौसम में मात्र दो दो चुटकी ही इस औषधि का इस्तेमाल करना है। यह औषधि बहुत ही फायदेमंद है दोस्तों, इसका इस्तेमाल जरूर लगातार एक महीने तक कीजिएगा। इसके अलावा घुटनों के दर्द को दूर करने के लिए नारियल का पानी बहुत अच्छा होता है। खाली पेट नारियल का पानी पीने से भी घुटनों में लचीलापन आता है। एक महीना इस उपाय को करके देखिए। सुबह सुबह खाली पेट नारियल का पानी पीजिए और नारियल का पानी भी आप लीजिएगा मलाई वाला, जिसके अंदर नारियल का मलाई हो। नारियल का पानी पीकर मलाई को भी खा लेना है, आपको बहुत फायदा मिलेगा। जरूरी विटामिन और मिनरल के अलावा यह मैंगनीज जैसे तत्वों से भरपूर होता है। यह आपकी हड्डियों को मजबूत बना देगा। jodon me dard, घुटनों में दर्द की समस्या जो है ना, वो धीरे धीरे आपकी खत्म हो जाएगी। साथ ही आप पूरे दिन में सूखा नारियल का एक टुकड़ा कभी भी खा सकते हैं। इनमें मिनरल्स होते हैं जो हड्डियों और जोड़ों के लिए बहुत ही फायदेमंद होते हैं। आप चाहें तो सूखा नारियल का पाउडर दूध के साथ भी ले सकते हैं। इसके अलावा आपको रोजाना दूध भी पीना है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि हमारे जोड़ों में लुब्रिकेंट होता है और उसकी कमी से घुटनों में चिकनाहट कम होती है और घुटनों में दर्द रहता है। अगर आप दूध पीते रहेंगे तो लुब्रिकेंट की जो कमी है ना आपके घुटनों में या फिर जोड़ों में, वो नहीं होगी, यानी कि जो कैल्शियम की कमी है वो भी पूरी होते जाएगी। घुटनों के दर्द से तुरंत राहत पाने के लिए आप यह भी उपाय कर सकते हैं। इसके लिए आपको चाहिए होगा चार से पांच भीगे हुए बादाम, चार से पांच साबुत काली मिर्च, दस मुनक्का और दो अखरोट। इन सभी को पीस लें और एक गिलास गर्म दूध में इसको अच्छे से मिला लें और रोज रात को सोने से पहले पिएं। अगर इस तरह दूध आप लगातार पंद्रह दिनों तक पी लिए ना, तो jodon me dard, घुटनों में दर्द की समस्या आपकी जड़ से खत्म हो जाएगी। आपका शरीर स्फूर्तिवान हो जाएगा, शरीर की कमजोरी दूर हो जाएगी, हड्डियां आपकी मजबूत हो जाएगी। बहुत ही पावरफुल उपाय है। इस उपाय को आप इस गर्मी के मौसम में भी कर सकते हैं। इसके अलावा शाम के वक्त भुने हुए चने और गुड़ जरूर खाएं। हम्म। इसके अलावा भुने हुए चने और गुड़ खाने से जोड़ों में, घुटनों में दर्द नहीं होगी। हम्म। हमारे शरीर में कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, कैल्शियम, आयरन और विटामिन की जो कमी है वो भी पूरी हो जाती है। चने और गुड़ ऐसी चीज है, अगर आप इसे डाइट में शामिल करते हैं तो शरीर में कैल्शियम की कमी पूरी हो जाती है। तो शाम को कभी भी हफ्ते में दो से तीन बार जब भी मौका मिले एक मुट्ठी भुने हुए चने के साथ थोड़ा सा गुड़ जरूर खा लीजिए।
इसके अलावा घुटनों के दर्द में इन चीजों का ध्यान दें। पानी कभी भी चिल्ड बर्फ वाला नहीं पीना चाहिए, फ्रिज का पानी नहीं पीना चाहिए। पानी पीना है तो मिट्टी के बर्तन में रखा हुआ पानी पीजिए। पानी कभी भी खड़े होकर ना पिएं, पानी हमेशा बैठकर पीना चाहिए। इसके साथ ही खाना खाते हुए कभी भी पानी नहीं पीना है। खाना खाने के कम से कम एक घंटे के बाद ही पानी पीना है। आपको पीना ही है तो छाछ पीजिए या फिर एक से दो घूंट पानी पी सकते हैं, लेकिन आपको गटागट पेट भर के पानी नहीं पीना है। सिर्फ आपको खाना खाने के एक घंटे के बाद या फिर एक घंटे पहले ही पानी पीना है, क्योंकि खाने के बीच बीच में अगर आप पानी पीते रहेंगे ना तो खाया हुआ खाना अच्छे से डाइजेस्ट नहीं होगा, कब्ज की समस्या होगी, खाना पेट में सड़ने लगेगा और उससे गैस यानी कि वात बढ़ेगी और जो वात है, हवा है, घुटनों में जोड़ों में जमा होने लगेगी, जो दर्द का कारण बनता है। दोस्तों, ये जो नियम है आयुर्वेद की किताब अष्टांग हृदयम में बताया गया है, तो इस नियम का जरूर पालन कीजिएगा। बस आप इतना सा काम कर लीजिए, काफी सारे रोग आपके अपने आप खत्म हो जाएंगे। आप बताए गए घरेलू उपायों में से जो आपसे हो सके उसे फॉलो कीजिए। सबको फॉलो करना आवश्यक नहीं है, लेकिन इनमें जो मैं मेथी के दाने का जो उपाय बताया हूं और सुबह आपको एक गिलास पानी में सौंठ और हल्दी डालकर जो पीना है, इसे रेगुलर कीजिए, इससे बहुत फायदा मिलेगा। और पूरे दिन में दूध का सेवन अवश्य करें, अखरोट खाया करें। चलिए अब मैं आपको घर पर दर्द को खींचने वाला पेन रिलीफ ऑयल बनाने का तरीका बताता हूं, जिससे दर्द वाली जगह पर मालिश करने से बहुत ही फायदा मिलेगा, दर्द में तुरंत आराम मिलेगा। इस उपाय को करने के लिए आपको चाहिए होगा 50 ग्राम लहसुन, 25 ग्राम अजवाइन, 10 ग्राम लौंग और 200 एम एल के बराबर सरसों का तेल, मस्टर्ड ऑयल। मस्टर्ड ऑयल की जगह आप यहाँ पर सेसमे ऑयल यानी कि तिल के तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। लहसुन को छिलकर अजवाइन और लौंग के साथ पीस लें। अब इन सभी चीजों को सरसों के तेल में डालकर गर्म कर लें। जब गर्म हो जाए, आप देखें कि लहसुन जो है ब्राउन हो गई है, तो गैस को ऑफ कर दें और तेल को ठंडा होने दें। जब तेल ठंडा हो जाए तो कांच की बोतल में डालकर रख लें और इस तेल से दिन में एक या दो बार मालिश अवश्य करें। इस तेल से मालिश करेंगे ना तो दर्द को खींचने का ये काम करेगा और शरीर में जो वात बढ़ा हुआ है ना, वात को भी संतुलित करेगा। आयुर्वेदिक किताब अष्टांग हृदयम में बताया गया है कि जिनके शरीर में वात बढ़ गई हो, जो वात वाले रोग होते हैं, उन्हें जरूर शरीर में मालिश करना चाहिए। वीक में कम से कम एक बार पूरे शरीर की मालिश अवश्य करवाएं। तो दोस्तों, इस तरह से आप घुटनों में दर्द का इलाज कर सकते हैं। धन्यवाद।